अस्सलाम वालेकुम आज हम बनाएंगे कोकोनट केक। ये कोकोनट केक बहुत ही मज़े का बनता है, बहुत ही स्पंची और सॉफ्ट। इसके लिए ये आपने एक कप मैदा लेना है। इसके अंदर वन फोर्थ टीस्पून नमक जाएगा, one and half teaspoon baking powder. ये इसके अंदर डाल के ये इसको छान लूँगी। अब Butter milk तैयार कर रही हूँ, ये Butter milk से बना रही हूँ। ये मैं आधा कप दूध लिया नीम गर्म। इसके अंदर या तो वाइट विनीगर डाल लें एक चम्मच, या फिर वो लेमन जूस डाल लें। ये दूध को फाड़ना, ये फट सा जाता है, ये Butter milk तैयार हो जाता है। अब ये मैंने लिया Coconut crushed, कोकोनट का बरादा आधा कप और चीनी मैंने ली है एक कप इसी। ये जिसके अंदर बेक करना है उस सांचे के अंदर मैंने ऑयल लगा के उसके अंदर मैंने मैदा डस्ट कर लिया है। ये दो अंडे तोड़ के बाउल में डाले हैं, इसके अंदर आधा कप Butter milk जाएगा और दो अंडे डाल रही हूँ। ये मैं Cooking oil से बना रही हूँ। ये अगर आप बटर डालना चाहते हैं तो इसके अंदर बटर भी ऐड कर सकते हैं। ये आप सारे स्टेप बाय स्टेप आप देखें ये किस तरीके से केक ये बहुत ही मज़े का सॉफ्ट और स्पंजी बनता है। सबसे पहले ये अंडों को बीट करना है। जब भी आपने ऑयल के साथ वो केक बनाना है तो पहले अंडों को बीट करना है, फिर इसके अंदर थोड़ी थोड़ी चीनी डाल के, मैंने पिसी चीनी ली है, थोड़ी थोड़ी सी वो डाल के इसको बीट करती जाऊंगी और ऑयल इसके अंदर बाद में डालना है। और अगर आपने मक्खन के साथ बनाना है तो पहले आप मक्खन को बीट करें, फिर उसके अंदर चीनी डालें थोड़ी थोड़ी करके, फिर उसके अंदर एक एक अंडा तोड़ के डालें और बीट करें। ये ऑयल और मक्खन से थोड़ा डिफरेंट मेथड है। और अगर आपने ये जग में बनाना है, ये मैं बीटर से कर रही हूँ, आप हैंड मिक्सर से भी कर सकते हैं, या फिर आप जग में डाल के उसके अंदर ये अंडे, ऑयल, सारी चीज़ें इसको भी फेंट सकते हैं। इस तरीके से भी मैंने बहुत से केक बनाए हैं। अब इसके अंदर मैंने एक टीस्पून Vanilla essence डाला है और इसको बीट कर रही हूँ। ये कलर इसका लाइट हो जाएगा, फ्लफ़ी सा हो जाएगा। अब इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सा चीनी मैंने डाल दिया। अब इसके अंदर ये Cooking oil डाल रही हूँ कि Cooking oil है आधा कप। अगर आप मक्खन लेंगे तो वो भी आधा कप ही जाएगा। ये ऑयल से भी केक अच्छा बनता है और अगर आप मक्खन से बनाएंगे वो भी बहुत बेस्ट बनता है। अब इसको अच्छी तरह बीट कर लेना है। अब इसके अंदर ये जो Butter milk मैंने बनाया है, ये मैं आपको दिखाती हूँ, ये देख सकते हैं ये इस तरह हो जाता है। इससे भी ये केक बहुत सॉफ्ट बनता है। और इसके अंदर ये जितना मैं बना रही हूँ, ये इसके अंदर आधा कप Butter milk, दो अंडे और आधा कप इसके अंदर Cooking oil मैंने डाला है। ये मैंने सारी क्वांटिटी चीज़ों की दी होती है डिस्क्रिप्शन में, उधर से भी आप चेक कर लिया करें। अब ये बीट हो चुका है, या तो इस इसको बीटर को साइड पे करें और हैंड मिक्सर से इसको मिक्स कर लें। ये मैं इसी के अंदर छान रही हूँ मैदा। जब भी आप केक बनाएं तो मैदे को आप इस तरह छान के डालें, ये केक फिर इस तरह वो सॉफ्ट बनता है, वो लाइट। अगर आप उसी तरह डायरेक्ट डालेंगे तो वो भी बन तो जाएगा, लेकिन वो थोड़ा वो होता है सख्त बनता है। अब इसके अंदर ही कोकोनट का बरादा भी मैंने डाल दिया है।
या फिर हल्के हाथ से इसको वो बीटर से कर लें। ये जब ये डाल देते हैं मैदा वगैरह तो फिर इसको ओवर बीट नहीं करते, हल्के हाथ से इस तरह कर लें या फिर है वैसे ही वो स्पैचुले से मिक्स कर लें। मैं इसको Oven में बेक कर रही हूँ। Oven को मैंने प्री हीट कर लिया है वन एटी पे। अगर आप पतीले में करना चाहते हैं तो पतीले को भी इसी तरह वो चूल्हे पे रख के उसको गर्म करें पहले, जब भी ये तैयारी करने लगें। उसके अंदर भी रैक या कोई चीज़ रख के आप इजीली बेक कर सकते हैं। ये अब हो चुका है, अब इसके अंदर डाल के ये मैं इसको Oven में रख दूँगी। ये थर्टी मिनट से पहले आप ना Oven को खोल के चेक किया करें। अगर आप पतीले में भी बनाएं तो उसमें पतीले में आप ट्वेंटी फाइव मिनट से पहले ना चेक करें। अब इसको मैं Oven में रख रही हूँ। इसके ऊपर मैं कोकोनट का बरादा थोड़ा सा वो छिड़क दिया है। अब ये बेक हो चुका है। ये फोर्टी फाइव मिनट में बेक हुआ है। आप अपने Oven का हिसाब फिर खुद देख लेना। ये इस तरह वो कोई सी भी टूथपिक वगैरह इसके अंदर डाल के देखें, अगर वो साफ़ निकल आए तो वो बेक हो चुका होता है, अगर नहीं तो थोड़ी देर और रख लिया करें। और जब भी केक को निकालें इसको ढांप के थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया करें। फिर इसको साइडों से आप किसी छुरी की मदद से इस तरह करके तो इसके ऊपर प्लेट रख के इसको पलट लेना है। मैंने बहुत से बिस्किट और केक बनाए हैं, पतीले में भी बेक किए हैं, मैं वो दे दूँगी ये इसकी प्ले लिस्ट केक की और बिस्किट्स की। ये डिस्क्रिप्शन में आप वो चेक कर लेना वो आई कार्ड में। मैंने एक प्रॉपर वो कोकोनट बिस्किट बनाए थे, उसमें मैंने प्रॉपर बताया था पतीले को किस तरीके से पतीले में आप बेक कर सकते हैं, वो भी लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। आप ये देख सकते हैं बहुत ही परफेक्ट ये केक बना है, बहुत ही सॉफ्ट और स्पंची। मैं आगे आपको कट करके भी दिखाती हूँ। ये कोकोनट केक बहुत ही मज़े का बनता है। ये मैंने एप्पल केक भी बनाया था, वो भी बहुत मज़े का बनता है। और एप्पल सिनेमन केक और एप्पल एप्पल सिनेमन मैंने मफ़िन्स भी बनाए थे, ये आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। ये बहुत ही मज़े की इस तरह वो बेकिंग और इजी तरीके से हो जाती है। आप इसको ज़रूर ट्राई करें, बिस्किट भी और केक वगैरह भी। ये पतीले में भी इसी तरीके से परफेक्ट इसका कलर आता है और इसी तरीके से बनता है। आंच को आपने पतीले में स्लो रखनी होती है और उसको ढक के किसी चीज़ से इस तरह वो फिर आप चेक कर लें। जब एक दो दफ़ा बनाएंगे तो आपको वो आइडिया हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाती हूँ ये कितना सॉफ्ट और स्पंची बना है। आप इस तरीके से इसको बनाएं और चाय के साथ आप इसको इस्तेमाल करें या वैसे भी ये बच्चों को आप लंच में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट और स्पंची बना है। इसी तरीके से आप ट्राई करें। अगर आपको मेरी video अच्छी लगती है मेरे चैनल को subscribe करें, लाइक करें, शेयर करें अपनी फैमिली फ्रेंड्स में। Thanks for watching. Okay, अल्लाह हाफिज़।